इस समय हमारे साथ मौजूद हैं समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता एवं तीन सौ पैंसठ Shahganj vidhansabha से मौजूदा प्रत्याशी एवं पूर्व बिजली मंत्री। अगर हम Shahganj vidhansabha की बात करें तो ये पिछले 20 सालों से समाजवादी के कब्ज़े में रही है। जब 2017 में यूपी में एनडीए की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी, 403 सीटों में से 325 सीटें एनडीए के कब्ज़े में गई, तो उस समय भी, उस वक्त भी ये किला BJP नहीं भेद पाई। तो इसका कारण Shailendra Yadav lalai जी, ये जो आपकी विधानसभा है ये लगातार आप लोगों के कब्ज़े में रही है। पहले 10 साल जगदीश सोनकर जी थे और आप भी पूर्व बिजली मंत्री भी रह चुके हैं, कद्दावर नेता हैं। तो ये आप लगातार इस विधानसभा में जनता इतना प्रभावित है, या इसमें जातीय समीकरण का कोई कारण है, या फिर आप लोगों का विकास ही ऐसा है कि जनता इतनी प्रभावित है कि आपका किला जो है BJP नहीं भेद पा रही है? सबसे पहला सवाल।
ऐसा है, उन्नीस सौ सतहत्तर के बाद से आज तक अधिकांश ये विधानसभा समाजवादियों के कब्जे में रही है। समाजवादियों के मानने वाले लोग इस इलाके में ज़्यादा हैं। समाजवादी विचारधारा के लोग, चाहे वो लोकदल के ज़माने की बात रही हो, चाहे जनता दल रहा हो, चाहे समाजवादी पार्टी जब आदरणीय नेताजी ने बनाई, अधिकांश समय यहाँ के लोग समाजवादी विचारधारा के लोग हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, पिछड़े दलित अकलियत के लोग हैं। ये वर्ग हमेशा पिछड़ा, दलित, शोषित, अकलियत समाज के लोग और बड़े जो इंसाफ पसंद लोग हैं बड़ी जातियों के, वो सारे लोग मिलजुल कर समाजवादी विचारधारा के लोग या समाजवादी विचारधारा के ही दल को जिताने का काम करते हैं।
तो इस समय लगातार आप जन जन से संपर्क कर रहे हैं, नामांकन से पहले भी कर रहे थे, उसके बाद और सक्रिय हो गए हैं। तो कौन से मुद्दे हैं क्षेत्रीय स्तर के जिनको लेकर आप जन जन से संपर्क कर रहे हैं?
ऐसा है, मैं यहीं का रहने वाला हूँ, यही मेरा घर है, यहीं अपने गांव में रहता हूँ। मंत्री रहूँ तब भी यहीं रहता हूँ, विधायक रहूँ तब भी यहीं रहता हूँ। और मैं पाँच साल लगातार लोगों के बीच में रहता हूँ, मिलता हूँ, जुलता हूँ। कोई मैं बम्बई से चुनाव लड़ने थोड़े आया हूँ, एक महीना रहूँगा फिर चला जाऊँगा। मैं लोगों के बीच का हूँ, लोगों के बीच रहता हूँ। और जहाँ तक मुद्दों का सवाल है, पाँच साल के अंदर महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार ने आम आदमी को परेशान कर रखा है। यही प्रदेश का सबसे बड़ा मुद्दा है।
आपने कहा महंगाई, बेरोजगारी, लेकिन वो पाँच साल के अपने कार्यकाल में जो सबसे बड़ी उपलब्धि बता रहे हैं बीजेपी, उनका आलाकमान जो यूपी बीजेपी सबसे बड़ी उपलब्धि जो पाँच साल के कार्यकाल में बता रही वो ये कि गुंडा माफिया या तो प्रदेश छोड़कर भाग गए या वो, वो जेलों में है या उनके मकानों पर बुलडोज़र लग गया उनके आवास पर, प्रदेश सुरक्षित, महिलाएं सुरक्षित, ये उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि बताई जा रही है पाँच साल के कार्यकाल में।
जब जब योगी जी गोरखपुर जाते हैं तब तब गोरखपुर में हत्या होती है, और जब अपराधी नहीं करते हैं तो उनकी पुलिस हत्या करती है। अगर गुंडे चले गए तो हत्या गोरखपुर में इतनी क्यों हो रही है? और महिलाएं सुरक्षित हैं। तो हाथरस में दलित बेटी के साथ जो हुआ आप भूल गए हैं। वो बेशरम लोग हैं, झूठ बोलने को उनकी याद पूरी बात। अरे प्रदीप सिंह सेंगर का नाम ले रहे हो, चिन्मयानंद जी का नाम क्यों नहीं ले रहे हो? उनका भी नाम तो लो। पूरे प्रदेश में भारत सरकार की नेशनल क्राइम ब्यूरो की रिपोर्ट है, उसके अनुसार अखिलेश जी की सरकार की अपेक्षा मोदी जी की, योगी जी की सरकार में तीन गुना अपराध बढ़ा है, तीन गुना।
जैसे अगर हम सिंबल की बात करें तो पिछले समय ओम प्रकाश राजभर जी बीजेपी के साथ थे और आपकी विधानसभा का उनका सिंबल मिला था, बीजेपी का कैंडिडेट यहाँ से नहीं लड़ा, उनके सिंबल से चुनाव लड़ा गया। तो उस समय राजभर आबादी जहाँ तक आपके खिलाफ थी, तो इस समय वो आपके साथ हैं, अच्छी खासी राजभर आबादी है इस विधानसभा में, तो क्या सभी राजभर समाजवादी मय हो पाएंगे?
बिल्कुल, माननीय ओम प्रकाश राजभर जी का संघर्ष का इतिहास है और उन्होंने अपने संघर्षों के भरोसे अपने समाज को अपने साथ जोड़ा है और उनकी आवाज़ उठाते हैं। जब उन्होंने भाजपा का सहयोग करके 2017 में भाजपा की सरकार बनवा दी थी और अगर ओम प्रकाश राजभर जी 2017 में भाजपा के साथ न होते तो भाजपा की सरकार कतई न बनती। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने ओम प्रकाश जी को और उनके समाज को धोखा देने का काम किया। इसलिए ओम प्रकाश जी ने आज समाजवादी पार्टी के नेता माननीय अखिलेश यादव जी से गठबंधन किया है। और सिर्फ ओम प्रकाश राजभर जी नहीं, ओम प्रकाश राजभर जी, स्वयं साथ मौर्य जी, दारा सिंह चौहान जी, रामचल राजभर जी, लालजी वर्मा जी, त्रिभुवन दत्त जी, बघेलू राम जी, जितने पिछड़े दलित शोषित अकलियत के नेता हैं, इमरान मसूद से लेकर के तमाम लोग, ये जो पिछड़े दलित शोषित अकलियत के तमाम नेता हैं, आज ये सब लोग और इंसाफ पसंद लोग जो बड़ी जातियों में भी जो इंसाफ पसंद लोग हैं, वो सभी लोग माननीय अखिलेश जी के नेतृत्व में एकजुट होकर समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने का काम करेंगे, माननीय अखिलेश जी को मुख्यमंत्री बनाने का काम करेंगे।
हमने Indradev यादव और Parvez Alam Bhutto का भी इंटरव्यू लिया। उन्होंने आपके बारे में कहा कि Indradev यादव ने कहा कि खुटहन से पट्टी जाने वाला रोड देख लीजिए और तमाम चीज़ें बताई। Parvez Alam Bhutto ने कहा शाहगंज नगर पालिका की हालत देख लीजिए, ध्वस्त है। तो एक सवाल ये भी उठता है कि आप विधायक रहे लेकिन सरकार ना रही, तो इस पर कुछ प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
मुझे लगता है उन दोनों की याददाश्त ठीक नहीं है। अगर दोनों की याददाश्त ठीक होती तो दोनों भाजपा को दोष देते, लेकिन भाजपा को दोनों दोष नहीं दे रहे हैं, जबकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। सड़क बनवाना ये सरकार का काम है और भी जो विकास के काम करना ये सरकार का काम है। मैंने उत्तर प्रदेश की विधानसभा के अंदर विधानसभा शाहगंज की सभी सड़कों की मरम्मत का, नए निर्माण का, बुनियादी सुविधाओं का बार बार सवाल उठाया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार विकास का काम नहीं करना चाहती। इसलिए मेरे क्षेत्र में ही नहीं, पूरे प्रदेश में कहीं भी पाँच साल के अंदर भाजपा ने विकास का काम नहीं किया। और जिन लोगों के नाम ले रहे हैं आपने, वो भाजपा के से मिले हुए लोग हैं, भाजपा से मिलकर अपनी राजनीति कर रहे हैं। इससे ज़्यादा उन लोगों के बारे में कुछ नहीं कहूँगा।
अगर हम मैनिफेस्टो की बात करें, घोषणा पत्र की बात करें, तो आपके मैनिफेस्टो में 300 यूनिट मुफ्त बिजली, गरीबों को 10 रुपये में पेट भर भोजन और 2005 से पहले जो पेंशन चलती थी, जो बंद हुई 2005 में सरकारी कर्मचारियों को, उस पेंशन को जो है बहाल करने का वादा किया गया, बड़ा बड़ा वादा किया गया। BJP कह रही है हो ही नहीं पाएगा, ये संभव है ही नहीं, कैसे करेंगे आप लोग?
आप BJP से पूछिए, वो पंद्रह लाख वाला उसका पूरा। भारतीय जनता पार्टी ने जो पिछला अपना घोषणा दिया किया था, संकल्प पत्र उन्होंने पूरा नहीं किया, लेकिन समाजवादी पार्टी ने 2012 में जो घोषणा की थी, जो घोषणा पत्र जारी किया था, वो 2017 से पहले पहले हमने पाँच साल के लिए कहा था, लेकिन तीन साल में ही हमने सारे वादे पूरे कर दिए थे। अभी जो हमारे नेता माननीय अखिलेश यादव जी ने जो घोषणा पत्र जारी किया है, हम विश्वास के साथ कहना चाहते हैं, पूरा हिसाब किताब, कितना धन खर्च होगा, कैसे आएगा, कहाँ से आएगा, सारे हिसाब किताब लगा कर बना है। और हम उत्तर प्रदेश की जनता को विश्वास दिलाना चाहते हैं, जो संकल्प पत्र हमने जारी किया है, इसमें पाँच साल का समय नहीं लगेगा, बल्कि कम समय में ही हम उत्तर प्रदेश में पूरा। तीन राउंड के चुनाव हुए हैं। तीन राउंड के चुनाव में हम भारतीय जनता पार्टी से सवा सवा सौ सीट आगे हैं। सिर्फ़ तीन राउंड के चुनाव में हम भारतीय जनता पार्टी से सवा सौ सीट आगे हैं, एक सौ पच्चीस सीट। हम छः राउंड आते आते पूर्ण बहुमत में हो जाएँगे, छठवां, सातवां राउंड हमको तीन सौ के पार कर देगा।
तो इस समय हमारे साथ मौजूद थे समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता, पूर्व बिजली मंत्री, मौजूदा तीन सौ पैंसठ Shahganj vidhansabha से प्रत्याशी बनाए गए समाजवादी पार्टी द्वारा Shailendra Yadav lalai साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि BJP के वादों में केवल छलावा है, हमने क्षेत्र की जनता का विकास किया है। अभी तक के लिए इतना ही, आगे भी कहीं और किसी और स्थान पर मिलेंगे।